स्वागत है आपका Pie Classes में। आज का टॉपिक क्लास नाइन्थ के लिए चैप्टर थर्टीन Exercise 13.2। देखो आज की जो हमारी शेप है वो है Cylinder। Cylinder कैसी होती है? इस टाइप की कोई भी शेप, ठीक है। इसमें ये वाला एरिया देखो, ये जो सरफेस है जो ऐसे है, ये कैसी है? कर्व्ड सरफेस। ये प्लेन तो है नहीं, इस पर आप कुछ भी रखोगे टेकेगा ही नहीं। प्लेन सरफेस कौन सी होती है हमारी? ऐसी, ये होती है प्लेन सरफेस। तो एक सरफेस इसमें ये है, ये कैसी है? कर्व्ड सरफेस है। एक प्लेन सरफेस इधर है और एक प्लेन सरफेस हमारी इधर है। जो प्लेन सरफेस है इधर भी सर्कल है, इधर भी सर्कल है, ठीक है। और ये हमारे पास क्या हो गया? कर्व्ड सरफेस। तो देखो वही सरफेस एरिया हम फाइंड आउट कर रहे हैं, तो इसमें दो तरह के सरफेस एरिया निकलेंगे, एक तो इस खाली कर्व्ड सरफेस का और एक total surface. Total surface area में ये वाला सर्कल भी ऐड हो जाएगा और ये वाला सर्कल भी ऐड हो जाएगा। देखो अगर मैं इसके चारों तरफ एक कागज़ लपेटूं, ठीक है, तो कागज़ का जो किनारा है वो जो सर्कल का किनारा है वही बनेगा, और सर्कल का किनारा यानी सर्कल का सरकमफेरेंस, ठीक है, ये जो किनारा है सर्कल का सरकमफेरेंस, इसके चारों तरफ अगर हम कागज़ लपेटें और कागज़ को हम खोल दें, ठीक है, तो क्या बनेगा? रेक्टेंगल बनेगा। तो ये जो किनारा है ये खुलकर लेंथ हो गया, और बाकी ये जो लंबाई है इसको हम बोलते हैं हाइट, ये हाइट ऑफ द सर्कल है, ठीक है, ये इस टाइप से है। तो हमने छोड़ा, ये, ये जो किनारा था ये तो खुलकर क्या बन गया? लेंथ बन गया, और जो ब्रेड थी इसकी वो हो गई हाइट, ठीक है। तो रेक्टेंगल बन गया ये खोलने के बाद। अब रेक्टेंगल जब ये बन गया तो रेक्टेंगल की एरिया क्या होता है? एल इंटू बी। तो एल इंटू बी को अगर मल्टीप्लाई करेंगे टू पाई आर एच, इसका एरिया आ गया। किसका एरिया आ गया? इस पूरे वाले का जो इस पर लिपट रहा था, यानी कर्व्ड सरफेस एरिया। तो कर्व्ड सरफेस एरिया हो गया टू पाई आर एच, ठीक है। अब एक अलग बनता है कर्व्ड सरफेस एरिया का मतलब सी एस से, एक होता है टी एस से यानी total surface area. Total surface area में क्या करेंगे? कर्व्ड सरफेस एरिया तो तुम्हें पता ही है, इसमें इधर वाला सर्कल और इधर वाला सर्कल दोनों का एरिया ऐड कर दो। सर्कल का एरिया तुम्हें पता है pi r square, pi r square दो बार ऐड करा क्योंकि दो सर्कल हैं, तो इन दोनों को ऐड करेंगे टू पाई आर स्क्वायर. पूरे में से टू पाई आर इधर भी है इधर भी है, कॉमन आ गया, टू पाई आर यहाँ से गया एच और यहाँ से रह गया आर। तो ये टोटल सरफेस एरिया का फार्मूला है, ये कर्व्ड सरफेस एरिया का फार्मूला है। अब करते हैं एग्जाम्पल्स। एग्जाम्पल थ्री, एग्जाम्पल थ्री क्या कहता है? सावित्री अपने साइंस प्रोजेक्ट के लिए कैलेडियोस्कोप बनाना चाह रही है। कोई साइंस इंस्ट्रूमेंट होता है, उसमें जो उसकी देखने की नली लगती है वो सिलेंड्रिकल है। तो उसने चार्ट पेपर लिया और चार्ट पेपर के दो किनारे जोड़ दिए तो एक Cylinder बन गया। तो Cylinder इस टाइप का बन गया जिसकी लेंथ, जो उसको लेंथ बोल रहे हैं, लेंथ का मीनिंग हाइट से हो गया हमारा 25 सेंटीमीटर, और उसकी रेडियट है, रेडियस है 3.5 सेंटीमीटर। इसको हम पॉइंट को हटा के 35/10 सेंटीमीटर भी लिख सकते हैं। कहता है अब जब हम चार्ट पेपर को मोड़ेंगे तो उसके जो दोनों सिरे हैं वो अनकवर्ड रहेंगे, वहाँ पे जो सर्कल बनेगा वो कवर्ड नहीं होगा, उससे हम आर पार देख सकते हैं। तो वहाँ तो हमारा चार्ट पेपर लगना नहीं है। तो चार्ट पेपर कहाँ लग रहा है? खाली कर्व्ड SURFACE एरिया पे। तो कहता है एरिया ऑफ चार्ट निकालो, ठीक है, chart paper, area of chart paper required, तो वो क्या है? सी एस ए ऑफ कैलेडियस, क्योंकि सी एस ए में लग रहा है ना, इधर सर्कल में लग रहा है ना नीचे सर्कल में लग रहा है, यानी ऊपर का जो सर्कल है और नीचे का जो सर्कल है इनमें तो लग ही नहीं रहा। और जो सर्कल की रेडियस है वही Cylinder की रेडियस होती है, जो ये हाइट है ये तो हमें पता ही है। तो बस सी एस ए ऑफ क्लेडियस को टू पाई आर एच का हमने <clears throat> फार्मूला लगाया, टू पाई की वैल्यू दे रखी है, यही लगानी है, अगर नहीं दे रखी होती तब भी यही लगा सकते हैं, वरना अगर तुम्हें दे दी पाई की वैल्यू तो three point one four, one four या ट्वेंटी टू अपॉन सेवन वही हमें यूज करनी है। तो आर की वैल्यू रखी, एच की वैल्यू रखी, इसको सोल्व कर लो, जो भी आएगा डेट इज योर आंसर। टू से काटा फाइव, फाइव से इसको काट दिया फाइव, फिर इसको काट दिया ये भी फाइव, तो ये फाइव फिफ्टी हमारे पास सेंटीमीटर स्क्वायर आ गया एरिया ऑफ चार्ट। अब हम करते हैं एक्सरसाइज के क्वेश्चंस। क्वेश्चन नंबर वन कहता है सी एस से हमें दे रखा है एक राइट सर्कुलर Cylinder का, figure is self explanatory, H की वैल्यू लिख ली, आर हमें नहीं पता तो क्वेश्चन मार्क लगा दिया है। नाउ सी एस से 88 सेंटीमीटर दे रखा है, 88 सेंटीमीटर स्क्वायर, तो सी एस ए का फार्मूला लगाया इज इक्वल टू 88, जो जो वैल्यूज हमें पता है आर के अलावा सब रख दी, रीअरेंज करा, आर की वैल्यू आ गई 1 सेंटीमीटर। कहता है फाइंड आउट क्या करवा रहा है कि इस Cylinder का डायमीटर फाइंड आउट करना है। रेडियस आ गई तो रेडियस का डबल क्या होता है, डायमीटर। तो इस तरह से क्वेश्चन वन कंप्लीट होता है। अब मैं क्वेश्चन टू आपको बताता हूं। देखो क्वेश्चन टू में भी क्या कह रखा है, क्वेश्चन टू में वो बोल रहा है कि एक Cylinder है, ठीक है, हमें वो बनाना है। कैसा Cylinder है, क्लोज Cylinder है, यानी कि ऊपर वाला जो सर्कल है और नीचे वाला सर्कल है ये भी हमें कवर करना है। हाइट उसकी दे रखी है वन मीटर और रे, रेडियस हमें नहीं पता है क्योंकि हमें डायमीटर गिवन है, उसमें डायमीटर दे रखा है 140 सेंटीमीटर। तो यहाँ से रेडियस निकाल देंगे हम, 140 अपॉन टू इक्वल टू सेवेंटी सेंटीमीटर। अब इसको भी सेंटीमीटर में कन्वर्ट कर लो। तो कहता है इस Cylinder को बनाने में जो भी शीट यूज हो रही है उसका एरिया फाइंड आउट करो। फिगर इज सेल्फ एक्सप्लेनेटरी, सब कुछ हमने फिगर में बता दिया है। Now surface area of sheet, ठीक है, तो क्या हो जाएगा T S A of cylinder. T S A क्यों यूज करा कि क्लोज है Cylinder, ऊपर भी सर्कल है नीचे भी सर्कल है, बंद है, तो फार्मूला ये लगा देंगे two pi R H plus R. R और एच की तुम्हें वैल्यूज पता है, यहाँ पुट करो, जो सॉल्व करो, जो भी आंसर आएगा डेट इज योर आंसर। क्वेश्चन नंबर थ्री में बोल रहा है कि एक मेटल का पाइप है, कैसा पाइप है, सिलेंड्रिकल पाइप है जिसके दोनों सिरे ओपन होते हैं पाइप के।
कहता है इसका एक तो अंदर वाला डायमीटर, क्योंकि उसकी मोटाई होती है कुछ ना कुछ, तो अंदर वाला डायमीटर और बाहर वाला डायमीटर अलग अलग दे रखे हैं। अंदर वाला डायमीटर फोर सेंटीमीटर, उससे अंदर की रेडियस स्मॉल are उससे दिखा दिया हमने। बाहर वाला डायमीटर 4.4, देखो ये हमने फिगर बना के, ये हमने जो बनाया है ये मोटाई है, ठीक है ना, ये इसकी मोटाई है, ये ये जो हिस्सा है ये इसकी मोटाई है Cylinder की। तो इसीलिए अंदर वाली रेडियस और बाहर वाली रेडियस अलग अलग निकल के आएगी, क्योंकि दोनों का डायमीटर अलग है। और लेंथ दे रखी है, लेंथ का मतलब हाइट। तो फिगर इज सेल्फ एक्सप्लेनेटरी। तो इनर सी एस से तो तुम बड़े इजीली निकाल सकते हो। इनर सी एस से two pi R H, height तो दोनों में सेम है। जो इनर सी एच से निकालोगे तो उसमें अंदर वाली रेडियस यूज होगी, फार्मूला वही है। आउटर सी एस से निकालोगे तो आउटर वाली निकाल निकल जाएगी हमारे पास। अब कहता है इसका टोटल SURFACE एरिया भी निकालो। टोटल SURFACE एरिया में क्या है, इनर, ठीक है, जो बाहर का एरिया प्लस अंदर का एरिया, ये तो दोनों हम निकाल चुके हैं, प्लस जो दो सर्कल, दो सर्कुलर एज है हमारे पास, तो ऐसे ऐसे हमें दिखाई देंगे मोटे मोटे से, यानी इस टाइप के एज दिखाई देगा, ये बीच का हिस्सा पाइप का, ये मोटाई दिखाई देगी हमें। तो ये दो सर्कल बन गए, एक आउटर सर्कल एक इनर सर्कल, और ये दोनों साइड बनेंगे, ठीक है ना। तो इसका एरिया हम कैसे फाइंड आउट करेंगे, अब देखो total surface area of pipe inner C S A plus outer C S A plus area of both circular edge, ये आप यहाँ निकाल चुके डायरेक्ट वैल्यू रखेंगे, ये आप यहाँ निकाल चुके डायरेक्ट वैल्यू रखेंगे। इसका कैसे टू से क्यों मल्टीप्लाई कर रखा, क्योंकि दोनों तरफ है। तो इस अब एक का कैसे निकालेंगे, बाहर वाले सर्कल में से अंदर वाला सर्कल माइनस कर दो, बाहर वाले सर्कल का area pi R square capital R से minus pi R square small R से, पाई कॉमन ले लिया, अंदर बचता R square minus R square capital R square minus small R square, उसके फैक्टर कर दिए आर प्लस आर और आर माइनस। अब इसमें two pi capital R small R इनकी वैल्यू रख लो, इन दोनों को ऐड करके हमने यहाँ कर दिया, जो भी इसको सोल्व करके आएगा उसे इसमें ऐड कर दो, that is your answer. Question four में बोल रहा है कि एक रोड रोलर है, रोड रोलर आपने देखा होगा, जैसे कि सड़क को हम प्लेन करते हैं या क्रिकेट के जब ग्राउंड है उस पर एक रोड रोलर घूमता है, वो उसको प्लेन करने के काम आता है। तो उसका जो रोलर है वो सिलेंड्रिकल टाइप है। तो मैंने अब की बार फिगर ये नहीं है, फिगर ये है क्योंकि ये लेटा हुआ होता है उसमें Cylinder, ठीक है। तो ये इस तरह से घूमता रहता है, ये इस तरह से, इस तरह से पहिया घूमता रहता है, जितने हिस्से में वो घूमेगा उतने हिस्से को वो क्या करता है, प्लेन कर देता है। मान लो इस पर मैं एक लाइन लगा देता हूँ यहाँ पर, ठीक है, ये हमने ये लाइन लगा दी यहाँ पर। अब इस लाइन से ये घूमना शुरू करा और दोबारा जब ये इस लाइन पर आ जाएगा तो क्या हुआ, ये सी एस से कंप्लीट हो गया ना इसका, ठीक है, एक राउंड में इसका सी एस ए कंप्लीट हो गया। तो एक राउंड में ये कितना एरिया प्लेन कर रहा है, जितना इस रोड रोलर का सी एस ए है। तो C S A of road roller हमने निकाल दिया।
सेंटीमीटर स्क्वायर में, क्योंकि सेंटीमीटर में वैल्यू दे रखी है, ये 84 सेंटीमीटर डायमीटर था तो यहाँ से रेडियस निकल गया 2 से डिवाइड करके, ये इसकी लेंथ है यानी हाइट 120 सेंटीमीटर। ठीक है, नीचे वाला फिगर है इसका। तो 2 पाई आर एच, पाई आर एच की वैल्यू रखना, जो भी आएगा वो सेंटीमीटर स्क्वायर में आएगा। ठीक है, लेकिन जो हमें एरिया फाइंड आउट करना है वो मीटर स्क्वायर में फाइंड आउट करना है, और मीटर स्क्वायर किसका एरिया, प्ले ग्राउंड का, तो, तो ये सी एस ए का आ गया। तो C S A of road roller इतना आ गया, इसको हाँ 100 से दो बार डिवाइड कर देंगे क्योंकि सेंटीमीटर स्क्वायर है तो मीटर स्क्वायर में बन गया ये। तो ये एक राउंड का एरिया आ गया जो रोड रोलर द्वारा प्लेन किया जा रहा है। तो ऐसे वो कितने राउंड लगा रहा है, 500। तो area of play ground is equal to 500 multiplied में जो भी ये एरिया आया है, तो एरिया ऑफ द प्ले ग्राउंड हमारा आ जाएगा। अब हम करते हैं क्वेश्चन नंबर 5। क्वेश्चन नंबर 5 का जो फिगर है अब ये वाला है। तो क्वेश्चन नंबर 5 में क्या कह रहा है वो कि एक सिलेंड्रिकल पिलर है। पिलर आपने देखे होंगे कनाट प्लेस में, फिगर में देखे होंगे। तो पिलर जो होते हैं वो इस टाइप के होते हैं कि ऊपर से और नीचे से ये जो दोनों सर्कल है ये हमारा ढका हुआ होता है। तो खाली क्या दिख रहा है हमें, सी एस सी दिख रहा है, क्योंकि नीचे वाला पार्ट यहाँ से ढक गया, ऊपर वाला पार्ट यहाँ से ढक गया। अब इसको हमें पेंट करना है, तो पेंट किस पार्ट को करना है, सी एस ए को करना है। डायमीटर दे रखा है 50 मीटर, 50 मीटर से रेडियस निकाल दी, रेडियस हमारी 25 सेंटीमीटर, इसको हमने मीटर में कन्वर्ट कर लिया, 100 से डिवाइड कर दिया। हाइट हमारी मीटर में दे रखी है, पॉइंट हटा के हमने कर दिया। मीटर में क्यों करा, क्योंकि जो कॉस्ट दे रखी है वो पर मीटर स्क्वायर के हिसाब से दे रखी है। Now C S A of each pillar, figure is self explanatory, जरूर लिखोगे। हमने फिगर में जो काम करके दिखाया है हमने फिगर में ही कर दिया है, अब हमें इसको बार बार यहाँ पर लिखने की जरूरत नहीं है। तो क्या हो गया, two pi R H, R और एच की तुम्हारे पास वैल्यू है ही, two twenty two upon seven pi, वो आर कितना है ट्वेंटी फाइव अपॉन हंड्रेड और ये पैंतीस बटे दस। इसको सोल्व कर लो, ये पाँच से कट गया, ये चार से कट गया, ये फाइव से फिर टू आ गया, ये टू से कट गया, ठीक है। तो फोर से इसको डिवाइड करोगे तो five point five metre square हमारे पास इसका एरिया आ गया। अब कहता है इसको कॉस्ट ऑफ पेंटिंग जो दे रखी है, कॉस्ट ऑफ पेंटिंग वो है twelve point five zero पर मीटर स्क्वायर। तो टोटल मीटर स्क्वायर कितना, इसको 12.50 से मल्टीप्लाई कर दो तो total cost of painting find out हो जाएगी। Question number six, six question number देखो क्या कहता है कि कोई एक Cylinder दे रखा हमें, ठीक है, उस Cylinder का सी एस से हमें गिवन है। Cylinder कैसा है, उसकी रेडियस है हमें 0.7 मीटर, सेवन बाई टेन हमने उसको पॉइंट हटा के बना लिया। हाइट हमें गिवन नहीं है, हमें क्या गिवन है, सी, सी एस से, तो सी एस से 4.4, तो सी एस ए का formula two pi R H, ये फोर पॉइंट फोर के इक्वल आ गया। एच को छोड़कर सभी वैल्यूज हमने पुट कर दी, तो रीअरेंज कर लेना, एच की वैल्यू फाइंड आउट हो जाएगी, हाइट ही वो पूछ रहा है। जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन में कहता है एक कुआँ यानी वेल है हमारे पास, ठीक है, उसका डायमीटर हमें गिवन है 3.5 मीटर, तो 3.5 मीटर 3.5 बाई टू रेडियस हो गई, पॉइंट हटाया तो 10 नीचे लग के 20 आ गया। उसकी हाइट यानी डेप्थ दे रखी है 10 मीटर, ठीक है। तो कहता है उसका जो इनर SURFACE एरिया है, जो इनर सरफेस है उसकी, नीचे तो पानी रहेगा, ऊपर से खुला रहेगा, तो उसका तो हमें एरिया फाइंड आउट करना ही नहीं है, तो खाली जो गोल कर्व्ड सरफेस है तो उसका एरिया फाइंड आउट करो, तो इनर SURFACE एरिया निकल जाएगा उसका, किससे, टू पाई आर एच फार्मूले से। कहता है अगर उस पर हम प्लास्टर भी करें तब खर्च क्या आएगा, तो जो इनर SURFACE एरिया आया है, कर्व्ड SURFACE एरिया जो आया है, उसको फोर्टी रुपीज़ हमें दे रखा एक मीटर स्क्वायर का खर्च, फोर्टी रुपीज़ से मल्टीप्लाई कर देना, that is your answer. Eighth question में कह रहा है एक वाटर हीटिंग सिस्टम है। वाटर हीटिंग सिस्टम कैसा है, सिलेंड्रिकल पाइप है जिसमें से पानी जाता है, या सिलेंड्रिकल जो भी है जैसे गीजर है उसके अंदर का जो बॉक्स वो सिलेंड्रिकल है, ठीक है। तो पाइप है, पाइप का मतलब है वो दोनों सिरे उसके बंद नहीं है, अगर पाइप की बात हो रही है तो। उस पाइप की जो लेंथ दे रखी है 25 मीटर यानी हाइट हो गई, डायमीटर दे रखा 5 मीटर यानी कि रेडियस आ गई फाइव बाय टू। कहता area of radiating system, area of radiating system हमें फाइंड आउट, सरफेस निकालना है हमें क्वेश्चन नंबर एट का, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर एट का हमें जब ये फाइंड आउट हम करेंगे तो कैसे निकालेंगे, रेडिएटिंग सरफेस कौन सी है जहां पर वो पानी टच हो रहा है, तो रेडिएटिंग सरफेस कौन सी है जहां पर वो पानी टच हो रहा है, यानी कि कर्व्ड SURFACE एरिया वही, क्योंकि इधर भी सर्कल नहीं है इधर भी सर्कल नहीं है, ठीक है। तो area of radiating surface is equal to C S A of pipe, जिसकी हाइट 28 और डायमीटर 5, डायमीटर से रेडियस निकल जाएगी, तो टू पाई आर एच का फार्मूला यूज करेंगे और आंसर हमारा आ जाएगा। क्वेश्चन नाइन्थ में देखो क्या कहता है कि एक सिलेंड्रिकल टैंक बनाना है हमको, क्या करने के लिए, पेट्रोल को रखने के लिए। तो इसका डायमीटर हमें दे रखा 4.2, डायमीटर से हमने रेडियस निकाल दी, ठीक है, 2 से डिवाइड करके और फिर पॉइंट हटाया तो इधर आ गया। हाइट हमें इसकी दे रखी है 4.5 मीटर, पॉइंट हटाया तो 45 अपॉन टेन। तो कहता है इस टैंक का लेटरल SURFACE एरिया निकालो। लेटरल SURFACE एरिया क्या होता है, कर्व्ड SURFACE एरिया को ही हम लेटरल SURFACE एरिया कहते हैं। Lateral surface area of tank C S A two pi R H, ये रखा, इसको सोल्व करा, 59.4 मीटर स्क्वायर आ जाएगा। नेक्स्ट कहता है अब क्योंकि टैंक बनाना है पेट्रोल रखने के लिए, तो नीचे से भी बंद होगा ऊपर से भी बंद होगा, ठीक है। और कैसा बना ये, स्टील का बना हुआ है। कहता है एक बटे बारह, one by twelve steel waste हो गई, ठीक है, वेस्ट भी हो गई, उसका भी एरिया हमें इंक्लूड करना है। तो पहले तो टोटल SURFACE एरिया निकालना है इसका हम, यानी ऊपर वाला सर्कल और नीचे वाला सर्कल ये भी अब ऐड हो जाएगा। तो फार्मूला क्या था, two pi R H plus R, values रखी, ये आ गया 87.12 metre square. Now area of steel wasted, किसका वन बाय बारह है? ये जो टोटल स्टील यूज हुई है ना उसका वन बाय ट्वेल्व, यानी इतना जो स्टील है वो वेस्ट हो गया। तो total area of the steel used, ये वाला एरिया प्लस जो वेस्ट हुई है उसको, तो इसको और इसको दोनों को हम ऐड कर देंगे, ऐड करने से हमारा आंसर आ जाएगा। ठीक है, क्वेश्चन नंबर टेन, इसमें कह रहा है कि इस टाइप का लैंप शेड बनाया जा रहा है। ठीक है, जो लैंप होता है बीच में बल्ब है, चारों तरफ ये कपड़े का Cylinder बना दिया, ऊपर से और नीचे से ये खुला हुआ है। क्या था इसमें एक कपड़ा लगाया हुआ है, इसका जो लैंप शेड का डायमीटर है ट्वेंटी सेंटीमीटर और रेडियस जो है वो फाइंड आउट कर लेंगे हम इसको। इसकी हाइट दे रखी है थर्टी सेंटीमीटर। अब ये कहता है कि 2.5 सेंटीमीटर कपड़ा ऊपर और 2.5 सेंटीमीटर कपड़ा हमने नीचे एक्स्ट्रा छोड़ा हुआ है, वो अंदर की तरफ मोड़ दिया, ऊपर से इधर अंदर की तरफ मोड़ दिया और नीचे से इधर अंदर की तरफ मोड़ दिया। ठीक है, तो ये रेडियस हमने निकाल दी। तो यहाँ पर इधर फिगर is self explanatory, फिर यहाँ लिखना according to question actual height of lamp, यानी एच इज इक्वल टू कैसे निकालेंगे, thirty plus two point five plus two point five. यहाँ से बना के भी दिखा देना, ये इस तरह से ये बना के दिखा दिया आपने, ये हो गया, ये टू पॉइंट फाइव हो गया, और ऐसे ही ऊपर बना के दिखा देना। ठीक है, ये भी टू पॉइंट फाइव सेंटीमीटर, तो हो गया थर्टी फाइव सेंटीमीटर। आर हमारा निकल ही गया है। तो कहता है जो कपड़ा यूज हो रहा है उसका एरिया फाइंड आउट करो। कपड़ा कहाँ यूज हो रहा है, सिर्फ इस गोल एरिया में। ये क्या होता है, सी एस ए। तो cloth required for covering the lamp is equal to C S A of lamp. H ये वाली यूज करनी है, आर ये वाली यूज करनी है, टू पाई आर एच। आगे बहुत आसान है क्वेश्चन, अब आप कर लोगे। अब करते हैं last question of the exercise. Last question eleventh क्या कहता है, एक स्कूल में कंपटीशन होता है जिसमें पैंतीस बच्चे भाग लेते हैं, सभी को कार्डबोर्ड से पेन होल्डर बनाना। अब जब पेन होल्डर बनाएंगे तो पेन होल्डर में एक तो ये कर्व सरफेस बनेगी और एक नीचे सर्कल लगेगा, ऊपर से वो ओपन होगा, तभी तो पेन रखेंगे हम, तो ग्लास टाइप का वो बनेगा, यानी एक तरफ से बंद और एक तरफ से ओपन। तो क्या, और उसको बनाने के लिए जो कार्डबोर्ड देना है वो स्कूल को ही देना है। तो कह रहा पैंतीस बच्चों के लिए जो कार्डबोर्ड स्कूल ने दिया है उस कार्डबोर्ड का एरिया फाइंड आउट करना है। तो पहले हम एक बच्चे का निकाल लें। ये हमने इसमें दिखा दिया कि रेडियस जो है पेन होल्डर की थ्री सेंटीमीटर, उसकी जो हाइट है टेन पॉइंट फाइव सेंटीमीटर, ये हमें डायमेंशंस है। ये मैंने नीचे से इसको बंद कर दिया है। Now figure is self explanatory. Area of cardboard for one competitor, वो क्या है, एरिया ऑफ पेन होल्डर। ठीक है, तो एरिया ऑफ पेन होल्डर क्या है, area of base plus area of कौन सा, कर्व सरफेस एरिया। तो base area plus curved surface है। बेस क्या है, सर्कुलर, तो pi r square plus two pi r h, r और एच की वैल्यू यहाँ रखो, पाई की वैल्यू ट्वेंटी टू बाई सेवन रखो, जो भी आएगा ये तुम्हारा एक कंपटीटर को जितना कार्डबोर्ड का एरिया यूज हो रहा है वो आ जाएगा यहाँ पे, ठीक है। अपना आप कैलकुलेशन करनी है ना। Total area of cardboard for 35 competitor, तो 35 मल्टीप्लाई बाय वो 1 का जो आया है उसको मल्टीप्लाई कर दो, that will be your answer. तो इस तरह से ये एक्सरसाइज हमारी कंप्लीट होती है। उम्मीद करता हूँ सारे क्वेश्चन आपको बहुत अच्छे से समझ में आ गए होंगे। आप हमारी वीडियो को लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो। धन्यवाद।